Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, राधे राधे। दुआ करता हूँ आप अपनी ज़िंदगी में खुश होंगे या फिर खुश रहने की कोशिश ज़रूर करते होंगे। अगर कुछ टेंशन है लव लाइफ रिलेटेड, जैसे कि आपका रिश्ता ठीक नहीं चल रहा है, आपके बॉयफ्रेंड आपकी गर्लफ्रेंड आपको इग्नोर कर रहे हैं, ब्रेकअप है, तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सही जगह पर आए हैं, सही चैनल पर आए हैं। आप भी सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, क्योंकि अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए अभी इस वक्त, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस आते हैं इस चैनल पर जहां पर आपको हर एक वीडियो में कुछ ना कुछ गाइडेंस, मोटिवेशन मिलता है, जिसकी वजह से आपकी जिंदगी आसान हो जाती है। जहां पर आप अटक जाते हैं, जहां पर आपको रास्ता नहीं दिखाई देता है, जहां पर आपको अपने सवालों के जवाब नहीं मिलते हैं, तो ऐसे वीडियोस में आपको सवालों के जवाब इस चैनल पर magical life motivation में मिल जाते हैं। ये जनरल रीडिंग है, तो जो भी रेजोनेट होता है वो लीजिए, जो भी आपको लगता है कि मेरा सिचुएशन है वो लीजिए, बाकी का छोड़ दीजिए, किसी और की एनर्जी हो सकती है। साथ ही साथ सभी ज़ोडिएक साइंस यानी कि सभी राशि वालों के लिए रीडिंग होता है, चाहे आप सिंगल हैं, चाहे आप शादीशुदा हैं, मैरिड हैं, तो भी ये रेजोनेट होगा। आप आपके बॉयफ्रेंड के लिए आप देख सकते हैं, गर्लफ्रेंड के लिए रीडिंग देख सकते हैं, अपनी क्रश के लिए देख सकते हैं, या फिर अपने हस्बैंड वाइफ के लिए देख सकते हैं, या ऐसे व्यक्ति के लिए देख सकते हैं जिससे आप प्यार कर सकते हैं लेकिन उसको हासिल नहीं कर सकते, तो भी आप रीडिंग देख सकते हैं कि वो क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। टाइमलेस रीडिंग है, जब भी देखेंगे आपके सिचुएशन के साथ मैच होगा। फिर भी अगर आपको तकलीफें बहुत ज्यादा है, ट्रबल्स बहुत ज्यादा है, आपकी जिंदगी में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है, तो personal reading आप बुक कर सकते हैं, जो कि पेड होता है, चार्जेस होते हैं। उसके लिए मेरा नंबर स्क्रीन के ऊपर है, जहां पर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं और डिटेल्स जान सकते हैं, और उसके बाद आप रीडिंग बुक कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से अपने पार्टनर का नाम लीजिए, जानते हैं इस TAROT CARD डेक से आपके पर्सन, आपके पार्टनर की सोच में क्या बदलाव आया है, क्या हो सकता है उनका नेक्स्ट एक्शन, ये जानने की कोशिश करेंगे। एंजल्स मुझे प्लीज गाइड करें, एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज हेल्प करें, मुझे बताएं जितने भी व्यूअर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन की आज क्या है current feelings, क्या है उनकी सोच, आगे वो क्या एक्शन लेने वाले हैं, क्या सोच रहे हैं, प्लीज एंजल्स मुझे प्लीज बताएं। नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड है, आप देख सकते हैं, और पीकॉक का सिंबल जो कि मेरा फेवरेट होता है। पॉजिटिविटी आ, आ रही है आपकी जिंदगी में, या पॉजिटिविटी लाना चाहते हैं पर्सन, इस रिश्ते को ठीक करना चाहते हैं। ये पर्सन अकेले हैं, दूर खड़े हैं, इनके पास पैसे हैं, घर है, गाड़ी है, बंगला है, खुशी है, और कहीं ना कहीं इस खुशी के अवसर पर या ये जो खुशियां ये पर्सन ने हासिल की है उसमें आपकी कमी है। कहीं ना कहीं पर्सन के पास सब कुछ है, हैप्पी है, आप देख सकते हैं हैप्पी है और सब कुछ पा लिया है पर्सन ने, सब हर खुशी है, लेकिन जो मेन खुशी आपके साथ, आपका साथ चाहिए इस पर्सन को, ये बहुत अकेले फील कर रहे हैं। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि reunion होने के चांसेस बहुत ज्यादा है। पर्सन, आपके पार्टनर आपको अप्रोच करना चाहते हैं। हो सकता है कि रिश्ता टूटा है, बिल्कुल बात नहीं होती है, लेकिन पर्सन आपको अप्रोच करके आपको कुछ ना कुछ कहना चाहते हैं, या आपके साथ बात करना चाहते हैं, चीजें ठीक करना चाहते हैं। ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं, उसका आंसर यस है। ये प्यार करते हैं और करते रहेंगे। भले ये पर्सन आपको बताएं, भले ये पर्सन आपसे नाराज रहते हैं, बार बार आपको ब्लॉक करते हैं, अनब्लॉक करते हैं, तो उसकी वजह यही है कि पर्सन आपसे प्यार करते हैं। पर्सन कहीं ना कहीं ऑब्सेसिव भी है, पजेसिव भी है, यानी कि आपको ना किसी और के साथ इमेजिन नहीं कर सकते, आपको किसी और के साथ सोच भी नहीं सकते। ये पर्सन मुझे लगता है ना कि चीजें ठीक करना चाहते हैं और इनकी खुशी आपके साथ जुड़ी हुई है और कहीं ना कहीं से ये पर्सन स्टेयर कर रहे हैं आपको, स्पाई कर रहे हैं, चुपके से आपको देखने की कोशिश कर रहे हैं या चुपके से जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आपकी जिंदगी में क्या हो रहा है। नेक्स्ट कार्ड जो यहाँ पर आए हैं page of wands, new beginning, new beginning चाहते हैं पर्सन। जैसे मैंने कहा कि अप्रोच करेंगे आपको। टेन ऑफ वॉन्ड्स, यानी कि दूरियां सहन नहीं हो रही है पर्सन से, वो आपसे दूर है और इसकी वजह भी यही हो सकती है पर्सन की, पर्सन का फैसला गलत था, पर्सन ने मुझे लगता है कुछ ना कुछ आपके बारे में गलत फहमी हुई, आपके बारे में गलत सोचा है, तो ये ठीक करना चाहते। टेन ऑफ वॉन्ड्स मुझे ऐसा लगता है कि वो, अ, जैसे कि लिमिट क्रॉस हो गया। सहन शक्ति होती है ना इंसान की, हर किसी की होती है सहन शक्ति कि मैं कितना तक सहन कर सकता हूं। अगर आपको टॉर्चर कोई करता रहेगा रोज तो एक लिमिट होता है कि बस अभी बहुत हो गया। तो वैसा है कि अभी जो no contact सिचुएशन है, पर्सन को परेशान करता जा रहा था कि तुमने क्या किया, रिश्ता क्यों तोड़ा, उसको क्यों दिल, उसका दिल, दिल क्यों तोड़ा। तो ये पर्सन के माइंड में बार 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 सवाल आ रहा था। या फिर हो सकता है ये दो कार्ड्स अगर देखे जाए तो पर्सन पहले स्टेबल नहीं थे, कुछ काम नहीं कर रहे थे, जॉब नहीं था, लेकिन प्यार हो गया और आपकी फैमिली ने मना किया कि जब तक तुम, अ, खुद इंडिपेंडेंट नहीं होते हो या खुद क-, पैसे नहीं कमाते हो तब तक शादी नहीं होगी। तो भी ये मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अभी उन्होंने हासिल किया है। ये कार्ड मुझे कहता है ना कि ये जो दूरियां बर्दाश्त नहीं हो रही है पर्सन को, न्यू बिगनिंग इसके वजह से है, वॉन्ड्स की एनर्जी है, न्यू बिगनिंग पर्सन करना चाहते हैं। पर्सन थोड़े से एज में कम लगते हैं, जैसे कि 25 साल हो सकते हैं, 22 साल हो सकते हैं, 27 साल, 28 साल, ऐसी उम्र हो सकती है आपकी, आपके पार्टनर की। और थोड़ी सी नादानी भी दिखाई देती है मुझे कि चीजें वर्कआउट नहीं कर रहे हैं, चीजें कुछ ठीक नहीं हो रही है, रोज परेशानी है इस रिश्ते में और पार्टनर चाहते हैं कि सब कुछ सही ही हो। तो ये मुझे लगता है कि वक्त आगे बहुत अच्छा आने वाला है। और आज पर्सन की, अ, सोच या उनकी current feelings या करंट इमोशंस यही है कि वो बर्दाश्त नहीं कर सकते दूरियां या आप, आपके साथ बात ना करना, या अगर ये पर्सन ने खुद आपको अगर ब्लॉक किया है तो वो कहीं ना कहीं इस पर्सन को परेशान कर रहे हैं कि मैंने क्यों ब्लॉक किया, ये भी उनको सवाल बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं।
एट ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। आज पेंटिकल्स देखा यहाँ पर पैसे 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 आ रहे और जजमेंट, ये दोनों कार्ड्स ना बहुत ही पावरफुल है, आपको जरूर क्लेम करना चाहिए अभी के अभी आठ नंबर को और बीस नंबर को। ये कार्ड कहते हैं ना कि यहाँ पर बहुत स्ट्रगल किया पर्सन ने जॉब के लिए। हो सकता है कि जॉब कुछ हो ही नहीं रहा था, पैसे इनके पास नहीं बच रहे थे, या शादी करने के बाद इनके पास पैसे इतने काफी नहीं थे कि आपको खुश रखे, तो इन्होंने सब कुछ हासिल तो कर लिया। स्ट्रगल बहुत किया है आपके पार्टनर ने। मुझे लगता है ना ये स्ट्रगल इसलिए किया होगा कि वो कहीं ना कहीं आपको खुशी देना चाहते थे। तो मुझे लगता है कि पैसे का पैसों पैसों का प्रॉब्लम यहाँ पर चल रहा था आपके पार्टनर की जिंदगी में, और वो कहीं ना कहीं उसका सोल्यूशन उन्होंने पा लिया है। हर कुछ आ, खुशी उन्होंने हासिल की है, लेकिन आपकी कमी तो है ही। जजमेंट का कार्ड ये है कि सब कुछ सही होने वाला है आपकी जिंदगी में, एक बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है आपकी जिंदगी में, और जो भी खुशियों का वेट आपने किया था वो आपको मिलने वाली है। ब्यूटीफुल टाइम आपकी जिंदगी में आ रहा है और मुझे लगता है कि ये एंजल की ब्लेसिंग्स है। एंजल्स इस पर्सन को कहने की कोशिश कर रहा है कि अभी बस करो, अभी इससे दूर तुम no contact सिचुएशन नहीं दे सकते, या इससे दूर, इससे और ज्यादा तुम अपने पार्टनर को तकलीफ नहीं दे सकते। ये उनकी थॉट्स चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं एंजल्स, और आपके पर्सन का डिसीजन आपकी फेवर में होगा कि वो आपको पसंद करते हैं, आपके साथ शादी करना चाहते हैं, आपके साथ रिश्ता रखना चाहते हैं, आपके साथ लॉन्ग टर्म फ्यूचर वो देखते हैं। यही मुझे यहाँ पर नजर आता है। अगर आपको लग रहा था कि बहुत टाइम हो गया पर्सन से दूरी है, या बहुत वक्त हो गया पर्सन बिल्कुल आपको जैसे कि मिस नहीं करते या आप, आपको कॉल भी नहीं करते, एक मैसेज भी नहीं करते हैं, तो ये अचानक चीजें होने वाली हैं आपकी लाइफ में। ये जो यहाँ पर कार्ड है ना पेज ऑफ वॉन्ड्स, ये कहता है कि बचपना हरकतें थी पर्सन की, या इनकी एज ही ऐसी थी, या इनकी सोच ही ऐसी हो सकती है। यहाँ पर मुझे एज डिफरेंस भी दिखाई देता है, जैसे कि आप जो है वो अगर तीस साल के हैं तो आपके पर्सन कहीं ना कहीं बाईस साल के, तेईस साल के हो सकते हैं। तो सात आठ साल का डिफरेंस मुझे आप दोनों में क्यों दिखाई देता है पता नहीं। यहाँ पर मुझे स्ट्रांगली लगता है कि सात आठ साल का डिफरेंस जरूर होना चाहिए आप दोनों के बीच। तो सोच भी आप दोनों की एक जैसी नहीं हो सकती, जब एज अलग अलग है तो सोच अलग अलग ही होगी। यहाँ पर मुझे ये लगता है कि न्यू बिगनिंग स्ट्रांगली चाहते हैं, ये न्यू बिगनिंग का कार्ड है और ये भी न्यू बिगनिंग का ही कार्ड है। ये दोनों कार्ड्स हैं ना कि पर्सन ने सब कुछ हासिल किया है और अभी वो कहीं ना कहीं आपके साथ शादी करके सेटल होने के लिए तैयार है। तो अच्छा वक्त है आगे आपकी जिंदगी में। और कुछ कार्ड्स लेंगे और देखेंगे क्या सिचुएशन है। यहाँ पर है फाइव ऑफ कप्स जो कि नेगेटिव कार्ड है, और दो कार्ड्स आ चुके हैं, नाइट ऑफ सोर्ड्स और यहाँ पर कार्ड आए हैं सेवन ऑफ पेंटिकल्स।
तो मुझे ये लगता है ना कि इंतज़ार बहुत ज़्यादा हो चुका है, आप इंतज़ार कर करके थक चुके हो। और कहीं ना कहीं आ, मुझे ये भी लगता है ना कि पर्सन अभी मेहनत करना चाहते हैं, इस रिश्ते को बचाना चाहते हैं, इस रिश्ते में वो वापस आकर सब कुछ चीज़ें ठीक करना चाहते हैं। अभी आप उनके पीछे पड़े थे कि कब शादी होगी, दो साल हो गए तुम यही बता रहे हो कि शादी करेंगे शादी करेंगे शादी करेंगे, और लोग हजार तरह की बातें बनाते हैं। तो अगर ऐसा सिचुएशन आपका था तो मुझे लगता है कि शादी करने के वक्त अभी आया। यहाँ पर ये happy card seven of pentacles है कि इंतजार बहुत किया, लेकिन कहीं ना कहीं आपको विश्वास था कि एक दिन आपके पार्टनर लौट कर आपके पास जरूर आएंगे, क्योंकि आपका प्यार सच्चा था तो आपका विश्वास था। और वही हुआ, seven of pentacles, eight of pentacles, nine of pentacles, कि धीरे धीरे वक्त आगे गया और ये वक्त मुझे ऐसा लगता है कि प्यार, आप दोनों के प्यार को गहरा करते गया है। नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड और पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मुझे ये कहता है कि जैसे थोड़ी सी नादानी हो सकती है, कभी कभार एक दूसरे की फीलिंग्स, एक दूसरे की जो आ, सोच है वो मिलती जुलती नहीं थी। आप कुछ और सोचते हैं और उसके ऊपर पार्टनर कुछ अलग ही जवाब देते थे, या आपकी आप कुछ शादी के बारे में सोच रहे हैं तो पर्सन कुछ फ्यूचर के बारे में सोच रहे थे, तो मिलती जुलती नहीं थी आप दोनों की सोच, और जिसकी वजह से दूरियां हो सकती है। लेकिन पर्सन अगर आपसे दूर चले गए हैं तो रात दिन ये आपको मिस कर रहे हैं, क्योंकि नाइट ऑफ सोर्ड्स है, कहीं ना कहीं वो पीछे मुड़कर ही पास्ट में अटके हुए हैं। आपके साथ बिताया हुआ वक्त हो या आपके साथ इन्होंने जो भी शेयर किया है, जो भी प्रॉमिस किया आपको, जो वादा किया था, तो कहीं ना कहीं उसमें अटके हुए, उलझे हुए मुझे नजर आते हैं पर्सन। और ये इमेजिन या सोच नहीं सकते कि अकेले आगे जाएं या किसी और को, किसी और का हाथ पकड़कर आगे जाएं, या फैमिली अगर रिश्ते लेकर आए हैं तो शादी करके आगे जाएं, नहीं हो सकता। आपके पार्टनर से कभी नहीं हो सकता। पर्सन ना अंदर से या दिल से आपके साथ जुड़े हुए हैं, तो ये कभी भी किसी और के साथ खुश नहीं रह सकते। तो आज unki current feelings ये है कि जो टूटा हुआ रिश्ता है उसे वो ठीक करना चाहते हैं। साथ ही साथ उन्होंने मेहनत की है, अपने आप को इंडिपेंडेंट बनाया है। पैसे का प्रॉब्लम अगर था तो अभी नहीं है, और कहीं ना कहीं अकेलापन पर्सन से बर्दाश्त नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से reunion होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। कुछ सवालों के जवाब हम ढूंढने की कोशिश करेंगे। एंजल्स मुझे प्लीज़ बताएं, मेरे व्यूवर्स के पार्टनर का फ्यूचर एक्शन क्या हो सकता है, आगे क्या करेंगे, एक्शन क्या होगा। एंजल्स मुझे प्लीज़ बताएं फ्यूचर एक्शन क्या होगा पर्सन का, मेरे व्यूवर्स के पार्टनर का फ्यूचर एक्शन क्या हो सकता है।
फ्यूचर एक्शन देखेंगे कि आगे ये पर्सन आपके क्या एक्शन ले सकते हैं या फिर क्या आप देख सकेंगे इनकी तरफ से एक्शन, ये जानने की कोशिश करेंगे। उसके लिए जो कार्ड आए वर्ल्ड, यानी कि शादी यहाँ पर हो सकती है फ्यूचर में जाकर। वर्ल्ड यानी कंप्लीशन, ये पर्सन आपको कहीं से भी कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे। भले मुझे यहाँ पर लगता है कि आपने नंबर जैसे कि चेंज किया, पर्सन को ब्लॉक किया, तो भी ये पर्सन आएंगे आपकी ज़िंदगी में या आपके घर तक पहुंच जाएंगे। यहाँ पर मुझे लगता है किसी के थ्रू ये पर्सन आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे। वर्ल्ड का कार्ड आपको मैं नज़दीक से दिखाने की कोशिश करूंगा। वर्ल्ड यानी कंप्लीशन, और इस कार्ड में 10 नंबर के कार्ड को आपको ज़रूर, सॉरी 21 नंबर के कार्ड को आपको ज़रूर क्लेम करना चाहिए। और इसमें चार राशियां आती हैं जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। ये तीन हफ्ते की एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है, जैसे कि 21 दिन के अंदर या आज से 21 दिन के अंदर कभी भी हो सकता है कि पर्सन आपसे मिलने आ सकते हैं, या आपको कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, या ट्रैवल करके आ सकते हैं। ट्रैवलिंग की एनर्जी भी इसमें है क्योंकि वर्ल्ड है तो ट्रैवल करके कहीं से भी दुनिया में कहीं पर भी हो सकता है। ऐसा नहीं हो सकता कि इंडिया में आपके पार्टनर है, आउट ऑफ इंडिया भी हो सकते हैं। तो कहीं ना कहीं कुछ बहाने से या हो सकता है कि उनको छुट्टी मिलेगी तो आ सकते हैं। तो ये reunion के चांसेस मुझे यहाँ पर दिखाई देते हैं, और वो भी 21 दिन में। यहाँ पर जो राशियां आई है उसमें है एक्वेरियस कुंभ राशि, उसके बाद स्कॉर्पियो वृश्चिक राशि, एरीज मेष राशि और लिवो यानी कि सिंह राशि। ये चार राशियां इसमें बहुत ही पावरफुली उठकर आई हैं और 21 नंबर आपको जरूर क्लेम करना चाहिए। 21 नंबर लकी है आपके लिए। आगे देखेंगे और क्या एक्शन हो सकता है पर्सन की तरफ से शादी। देखिए यहाँ पर पॉजिटिव कार्ड है, नेक्स्ट एक्शन पर्सन की तरफ से शादी का कार्ड है, एम्प्रेस का कार्ड, यानी कि इस रिश्ते को बढ़ाने की कोशिश करेंगे पर्सन, आगे तक लेकर जाने की कोशिश करेंगे। इस रिश्ते में मुझे लगता है कि वो आपके साथ यूनाइट होना चाहते हैं, आपके साथ हमेशा हमेशा के लिए रिश्ता जोड़ना चाहते हैं, जो कि शादी का रिश्ता हो सकता है, या फिर शादी नहीं हो सकती। आप दोनों को पता है कि शादी नहीं हो सकती, हो सकता है कि आपकी ऐसी एज नहीं है जहां पर शादी करें, या हो सकता है कि ऑलरेडी आप शादीशुदा हो, या हो सकता है कि कोई डिवोर्सी है। तो कहीं ना कहीं अगर शादी नहीं हो सकती फिर भी ये रिश्ता रखना चाहते हैं, आपके साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं। क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि पर्सन आपको छोड़कर किसी और के साथ खुश नहीं रह सकते। जैसे होते हैं ना कि आप डेट कर सकते हैं, बहुत से लोगों को डेट कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं अपनी लाइफ, लेकिन एक ही ऐसा इंसान होता है ना जिसके साथ आपको रहना है, जिसके साथ आप सोचते हैं कि हर दिन इस इंसान के साथ मुझे रहने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन सबके साथ आप हर दिन नहीं रह सकते। एक ही ऐसा इंसान हो जिसको हम लाइफ पार्टनर कहते हैं कि उसके साथ आपको सुख दुख में या किसी भी सिचुएशन में उसी इंसान के साथ आपको अच्छा लगेगा आगे बढ़ने के लिए और ज़िंदगी भर उस पर्सन को आप बर्दाश्त कर सकेंगे। ऐसे इंसान को आप लाइफ पार्टनर बनाते हैं। तो मुझे ये स्ट्रांगली दोनों कार्ड्स नेक्स्ट एक्शन के लिए मुझे स्ट्रांगली यही दिखाई देता है कि reunion होने के चांसेस है। यहाँ पर तीन नंबर का कार्ड है, तो मुझे ऐसा लगता है कि जनवरी तक चीजें बदलेंगी या मार्च महीने तक चीजें बदलेंगी। जनवरी से मार्च के बीच में चीजें बदलने वाली हैं। कुछ लोगों के लिए 21 दिन में यानी कि तीन हफ्ते में चीजें बदलेंगी, यानी कि फिर से दिसंबर की एनर्जी आती है। और एक कार्ड लेंगे हम, यहाँ पर है नाइन ऑफ सोर्ड्स, यानी कि पर्सन अपना ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थॉट्स, या हो सकता है ना कि पर्सन से गलती हुई है और बर्दाश्त नहीं होती है, क्योंकि आप जब कोई गलती करते हो तो आपको लगता है ना कि मुझे जाकर ही ठीक करना है। तो ऐसी फीलिंग्स है आपके पर्सन की कि उनसे गलती हो गई, आपसे रिश्ता तोड़ा तो बर्दाश्त नहीं कर सके या बर्दाश्त नहीं हो रहा है अभी ज्यादा उनसे कि होगी मुझसे गलती, मुझे जाकर ठीक करना है, या मुझे ही जाकर सब कुछ सही करना है, या मेरे हाथ में सब कुछ सही करने का कहीं ना कहीं उनमें वो कैपेबिलिटी है, उनको लगता है कि मैं ही सब कुछ ठीक कर सकता हूँ। तो ये जो कार्ड है ना फाइव ऑफ कप्स, हमने क्लैरिफाई नहीं किया था फाइव ऑफ कप्स कि कहीं ना कहीं पर्सन आपके उदास पड़े थे या आप उदास थे ये सोचकर कि मैंने जिससे प्यार किया उसी पर्सन ने एक तो मेरे से पीछा छुड़वाया, या मेरे को दूर फेंक दिया, मेरे को ब्लॉक किया, अपनी ज़िंदगी से मुझे निकाल दिया। ये अगर आप सोच रहे थे तो ये दोनों कार्ड्स मुझे लगते हैं कि reunion हो रहा है आपका, आने वाले दिनों में reunion होगा। और जितने परेशान आप थे उतने परेशान आपके पार्टनर भी थे कि कहीं ना कहीं गलती उनकी थी, वो मान रहे हैं कि गलती उनकी थी। और कुछ कार्ड्स लेंगे और देखेंगे हम। नेक्स्ट एक्शन के बारे में हमने जान लिया कि reunion होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं और देखेंगे क्या है आपके लिए एंजल्स की तरफ से गाइडेंस। एंजल्स मुझे प्लीज़ बताएं मेरे व्यूअर्स के लिए आज क्या गाइडेंस है इस रिलेशनशिप के बारे में, क्या गाइडेंस है। एंजल्स मुझे प्लीज़ बताएं क्या गाइडेंस है मेरे व्यूअर्स के लिए। यहाँ पर है जस्टिस, जो कि ब्यूटीफुल कार्ड है। जस्टिस आपको पता है न्याय होगा आपके साथ, अगर आपका प्यार सच्चा है तो आपको मिलेगा, भले उसमें देर हो रही है लेकिन पार्टनर लौट कर आएंगे, reunion आपका होगा। क्यों reunion होगा? क्योंकि आपका प्यार सच्चा है, इसके पीछे कोई मतलब नहीं है, या आप आपके पार्टनर के धन दौलत देखकर आपने प्यार नहीं किया है, आपको वो इंसान पसंद आए इसलिए आपने उनको पसंद किया, चाहे वो मेल है या फीमेल है।
आपको वो अच्छी लगी या अच्छा लगा इसलिए आपने रिश्ता रखा, और, और अभी आप वही चाहते हैं कि पर्सन के पास भले बहुत सारे पैसे ना हो, ऐशो आराम ना हो, लेकिन वो मुझे चाहिए अपनी ज़िंदगी में क्योंकि मेरी खुशी उनके साथ जुड़ी हुई है। तो वही होते हुए नजर आता है जस्टिस। एंजल्स आपको कहना चाहते हैं कि आपके लाइफ में आपने अच्छा कर्मा किया है तो अच्छी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में आ रही है, बहुत बड़ा बदलाव आपकी ज़िंदगी में आएगा। जो भी सपने आपके अधूरे रह गए थे वो पूरे होने की पूरी पूरी यहाँ पर भरोसा है कि पूरा होगा, हर एक सपना आपका पूरा होगा। थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना जरूरी है, पेशेंस रखिए, सब चीज़ें ठीक होंगी और आपका वक्त बदलेगा। कहीं ना कहीं पर्सन आपके प्यार को समझेंगे, वापस आएंगे, आ, ये रिश्ता खत्म नहीं होगा। और एक कार्ड लेंगे हम, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड, ये आपको जरूर क्लेम करना चाहिए। सन की एनर्जी, सन यानी न्यू बिगनिंग, न्यू बिगनिंग का कार्ड है ये। सन यानी कि अच्छा वक्त आपकी जिंदगी में आ रहा है, या वो खुशी आपको मिलेगी जहां पर आपकी जो खोई हुई स्माइल है, या आप ऐसे मुझे लगता है कि बहुत टाइम से आप हंसे ही नहीं है, खुलकर आपको हंस, हंसे ही नहीं, क्योंकि आप अंदर से दुखी हैं तो कैसे हंस सकते हैं आप। लेकिन जब आपको कोई खुशखबरी मिलती है या आपके पार्टनर का अचानक आपको कॉल आ जाता है, बहुत दिन के बाद आप देखते हैं, अ, डिस्प्ले पर उनका नाम या उनकी मैसेज, तो एक स्माइल आ जाती है कि कैसे इसने मुझे इतने दिन के बाद याद किया, और वो कहीं ना कहीं आपकी खुशियाँ आपके चेहरे से पता चलती है, आपका मूड ही चेंज हो जाता है। एक इंसान आपका मूड चेंज कर सकता है जो कि आपके पार्टनर। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि अभी वो वक्त है जहाँ पर ढेर सारी खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में आ रही है, वो वक्त वापस आ रहा है जिसका आपने इंतज़ार किया, या फिर वो पार्टनर लौट कर आ रहे हैं जो कि आपसे रिश्ता तोड़ कर गए थे और आपको लग रहा था कि रिश्ता तो टूट गया, अभी जुड़ेगा नहीं, तो फिर से जुड़ेगा। विश्वास रखिए अपने प्यार के ऊपर, अपने आप के ऊपर, और आप जो मैनिफेस्ट कर रहे हैं और यूनिवर्स से मांग रहे हैं उनके ऊपर भी विश्वास रखें ताकि चीजें सही हो। तो ये मुझे यहाँ पर लगता है कि वक्त अच्छा है, ब्यूटीफुल वक्त है। यहाँ पर अगर, अ, बात की जाए तो बहुत सारे पॉजिटिव कार्ड्स हैं। यहाँ पर किंग यानी कि एम्परर की एनर्जी भी आई है, तो मुझे लगता है कि हो सकता है कि थोड़े से गुस्से वाले हैं आप, या आपको तेज गुस्सा हो सकता है, या फिर आपके पार्टनर को, और इसकी वजह से जल्दबाजी में उन्होंने डिसीजन लिया रिश्ता तोड़ने का या फिर रिश्ता खत्म करने का, तो कहीं ना कहीं फंस चुके हैं पर्सन और वो ठीक करना चाहते हैं। यही मुझे ये कार्ड कहने की कोशिश करता है। अभी हम कुछ कार्ड्स क्लैरिफाई करेंगे, उसके पहले हम लकी नंबर्स की बात करते हैं। आज आपके लिए लकी नंबर 11 है, उसके बाद 9 नंबर आपके लिए लकी है, फिर से आपके लिए 12 नंबर लकी आया है और 20 नंबर आपके लिए लकी है, 3 नंबर लकी है, 8 नंबर है, उसके बाद 21 नंबर है, 19 नंबर आपके लिए है, 11 नंबर आपके लिए है, और यहाँ पर चार नंबर आपके लिए लकी है। राशि की बात करते हैं, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि और कुंभ राशि। उसके बाद एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि और धनु राशि। उसके बाद टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, मकर राशि, वृषभ राशि, कन्या राशि और कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो। कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि यहाँ पर आई हुई है। सबसे लकी राशि जो आज यहाँ पर इस रीडिंग में मुझे दिखाई देती है वो है सिंह राशि, यानी कि लिवो सिंह राशि। उसके बाद यहाँ पर लिब्रा यानी कि तुला राशि बहुत ही स्ट्रांगली आए आई हुई है। नेक्स्ट जो राशि मुझे दिखाई देती है वो है एरीज यानी कि मेष राशि, बहुत ही स्ट्रांगली उठकर आई हुई है। और कुछ कार्ड्स हम लेंगे दूसरे डेक से और क्लैरिफाई करेंगे इस रीडिंग को। एंजल्स एंड यूनिवर्स मुझे प्लीज बताएं यहाँ पर टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्यों आई है। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई कीजिए, क्यों आई है टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी। टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्लैरिफाई कीजिए। ऐसे तो क्लैरिफाई किया है टेन ऑफ वॉन्ड्स को सन के कार्ड ने कि ये जो बर्डन है या ये जो तकलीफ हो रही है पर्सन को आपसे दूर रहकर या आपसे रिश्ता तोड़कर या आपको ब्लॉक कर कर, वो बहुत ज़्यादा है। वो खुशी चाहते हैं, उनकी खुशी आपके साथ जुड़ी हुई है और वो रिश्ता ठीक करना चाहते हैं। फिर भी हम क्लैरिफाई करेंगे। Queen of pentacle same energy है कि कहीं ना कहीं खुशी आपके साथ जुड़ी हुई है इस पर्सन की और वो चाहते हैं कि रिश्ता ठीक हो। अगर रिश्ता ठीक होगा तो अपने आप जैसे कि हर खुशी मिल सकती है। यहाँ पर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स है, यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स है। तो मुझे ये लगता है कि हैप्पीनेस, जैसे कि आप तलाश कर रहे हैं ना कि पर्सन कुछ भी करे, भगवान पर्सन मेरे लौट कर आ जाए मेरी ज़िंदगी में और उससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए। तो सेम फीलिंग आपके पार्टनर की भी है कि उनको पैसा वैसा उन्होंने कमाया होगा लेकिन नहीं चाहिए। अगर आप नहीं हो तो पैसा नहीं चाहिए, बंगला नहीं चाहिए, गाड़ी नहीं चाहिए, क्योंकि जो हैप्पीनेस या जो खुशी आपके साथ उनको मिलती है रहने के बाद, वो इन पैसों से वो खरीद नहीं सकते। तो यही बात यहाँ पर दोनों की सेम सिचुएशन, दोनों की सेम सोच, दोनों की सेम फीलिंग्स है। और कुछ कार्ड्स क्लैरिफाई करेंगे, जैसे कि नाइन ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई कीजिए एंजल्स, मुझे प्लीज बताएं नाइन ऑफ सोर्ड्स क्यों आया है, क्या कहना चाहता है nine of swords. Angels and universe मुझे प्लीज बताएं नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी क्यों आई है, नाइन ऑफ सोर्ड्स क्या कहना चाहता है। Nine of swords, nine of sword, king of cups, यानी कि पर्सन का प्यार होकर भी वो बता नहीं सके आपसे कि वो कितना प्यार करते हैं।
देखिए कितना ब्यूटीफुल कार्ड है कि कहीं ना कहीं आपका इंतज़ार, आपका वेट, आपसे प्यार, इनके दिल में आपके लिए मोहब्बत सब कुछ है, लेकिन कह नहीं सके और रिश्ता तोड़ दिया अगर पर्सन ने, और किसी मजबूरी में आकर भी रिश्ता तोड़ा है तो ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले गए। तो ये जब तक आपको हासिल नहीं करते, जब तक ये रिश्ते को ठीक नहीं करते, जब तक जो भी दूरियां किस वजह से हुई या क्या प्रॉब्लम थी वो आपको नहीं बताते, तब तक वो खुश नहीं रह सकते। वो खुश रहना चाहते हैं, आपके साथ ज़िंदगी बिताना चाहते हैं खुशी-खुशी से, और ये तभी मुमकिन है जब आप उनको माफ़ करेंगे, आप उनको एक्सेप्ट करेंगे या पर्सनली लौट कर आएंगे, आपको क्लैरिटी देंगे इस रिश्ते के बारे में, तभी ये मुमकिन है। तो यहाँ पर मुझे लगता है ना कि अजीब सी एनर्जी आ रही है कि कहीं ना कहीं नेगेटिव सोच या नेगेटिव थॉट्स पर्सन की दूर हो रहे हैं। जैसे हम देखते हैं ना कि नदी में या कहीं पर पुल साइड में गंदा पानी है, हम उसे देखते हैं कि बहुत गंदा है, लेकिन जब ठहराव आता है ना तो हम देखते हैं कि जो गंदगी है नीचे बैठ जाती है और साफ सुथरा पानी ऊपर आ जाता है। तो वही मुझे है कि गंदे थॉट्स थे पर्सन के जो घूम रहे थे, पर्सन को घुमा रहे थे, आपसे दूर कर रहे थे, गंदे गंदे सोच या गंदे विचार या नेगेटिव सोच, लेकिन जैसे शांत हो गए या पर्सन आपसे दूर चले गए तो वो क्या हो गया, वो समझने लगे आपके प्यार को, वो सही से फैसला कर पाए और मुझे लगता है कि पॉजिटिव कर पाए। इनके इमोशंस को वो समझने लगे कि हाँ मुझे इस रिश्ते को ठीक करना है, इस रिश्ते को मैं नहीं तोड़ सकता या नहीं तोड़ सकती मैं, यानी कि वो आपको नहीं छोड़ सकते। ऐसी उनकी अभी फीलिंग्स बदल गई। ये क्यों बदली है? क्योंकि वो आपसे दूर रहे, अकेले पड़ गए, तो उनको तकलीफ होने लगी और उनको लगने लगा कि मुझे रिश्ता ठीक करना चाहिए। और भी देख लेंगे यहाँ पर हम कुछ कार्ड्स। फाइव ऑफ कप्स को क्लैरिफाई करेंगे, उसके बाद जो कार्ड नेक्स्ट है वो सेवन ऑफ पेंटिकल्स को भी क्लैरिफाई करेंगे। एंजल्स मुझे प्लीज बताएं फाइव ऑफ कप्स क्या कहना चाहता है। Five of cups, five of cups यानी कि कहीं ना कहीं अगर आपको लग रहा था ना कि पर्सन आपकी फेवर में डिसीजन ले, आप हमेशा निराश रहते थे कि पर्सन नहीं मान रहे, पर्सन नहीं सुन रहे, या पर्सन मेरी इज्जत ही नहीं करते, या पर्सन मेरे को नहीं चाहते इसलिए तो रिश्ता नहीं जोड़ना चाहते, या पार्टनर को कोई और पसंद आ गया इसलिए आपको छोड़कर गए, तो मुझे ये लगता है कि नहीं, पर्सन का फैसला यही है कि आपके साथ उनको ज़िंदगी बितानी है और आपकी फेवर में ही डिसीजन होते हुए मुझे यहाँ पर नजर आता है। सेवन ऑफ पेंटिकल्स को क्लैरिफाई करेंगे। एंजल्स मुझे प्लीज़ बताएं सेवन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी क्या कहना चाहते हैं। सेवन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी क्यों आई है यहाँ पर? एंजल्स मुझे प्लीज़ बताएं सेवन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी।
सेवन ऑफ पेंटिकल्स को टावर ने क्लैरिफाई किया है, यानी कि पर्सन ने अगर ब्रेकअप किया था और ब्रेकअप के बाद बहुत टाइम से आपको कॉल मैसेजेस आए ही नहीं, आप इंतजार कर रहे हैं, आपने मूव ऑन नहीं किया, विश्वास रखा पर्सन के ऊपर कि आज नहीं तो कल वो वापस आएंगे, आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, ऐसा अगर आपको लग रहा था तो ऐसे ही हो रहा है कि पर्सन ने आपका साथ नहीं छोड़ा, भले पर्सन आपसे दूर थे लेकिन ये पर्सन आपको भुला नहीं पाए। टावर यानी कि सडनली इस पर्सन की तरफ से अचानक कॉल आ जाएगा, अस-, अचानक पर्सन ट्रैवल करके आ सकते, क्योंकि ये आपसे प्यार करते हैं, ये आपसे मोहब्बत करते हैं और रिश्ते को निभाना चाहते हैं। तो अगर आप गलत सोच रहे हैं, गलत नेगेटिव सोच रहे हैं या टेंशन ले रहे हैं तो थोड़ा सा शांत रहिए, क्योंकि अभी अच्छा वक्त आपकी ज़िंदगी में शुरू होने वाला है। तो मुझे लगता है ओवरऑल आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है और कहीं ना कहीं पर्सन खुद इनिशिएटिव लेना चाहते हैं इस रिश्ते में। कंप्लीशन 21 नंबर जैसे मैंने कहा ना, वर्ल्ड यानी reunion दोनों एक होते हुए मुझे नजर आते हैं। तो आज के रीडिंग में इतना ही। Thank you all of you, thank you angels and thank you universe.